Hello friends, welcome to Knowledge Mall. आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे Current Affairs के टोटल 50 क्वेश्चन। ये सिर्फ और सिर्फ Current Affairs के हैं, जो कि आपको बिहार दारोगा SI, चाहे बिहार कांस्टेबल हो या फिर एनटीपीसी ग्रुप डी, चाहे बीपी कुछ का भी एग्ज़ाम हो, आपको ये Current Affairs हर किसी चीज़ में आपको बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए लगाते हैं टेस्ट Current Affairs के लिए। पहला क्वेश्चन जो दिया गया है कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है। तो इस टाइप के क्वेश्चन के लिए आपको वीडियो को पॉज करके और फिर अच्छे से इसे पढ़ना होगा, फिर आपको इसका आंसर देना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे कौन सा मिलान गलत है आपसे पूछा गया था। तो यहाँ पे है पेंसिल पोर्टल और दिया गया है महिलाओं को शिक्षित करने हेतु, जबकि पेंसिल पोर्टल का जो संबंध है वो है बाल श्रम को रोकने के लिए। बाकी के तीन ऑप्शन वो सही हैं। रीयूनाइट ऐप जो है भारत में लापता बच्चों को ढूंढने के लिए है, आरंभ ऐप सड़क सुरक्षा के लिए है और जागरूक ऐप ये देश भर में 24 घंटे बिजली सुनिश्चित करने हेतु है। अगला है क्वेश्चन कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह है। अगर चौदहवां पूछा जाए तो आंसर हो जाएगा वाई बी रेड्डी। अगला क्वेश्चन कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई के वर्तमान अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन है? आंसर हो जाएगा इसका option number D, Sourav Ganguly. BCCI के वर्तमान अध्यक्ष सौरव गांगुली। इसमें सचिव अगर पूछा जाए बीसीसीआई के सचिव तो अमिताभ चौधरी और इसके मुख्य कोच जो है वो है रवि शास्त्री। अगला क्वेश्चन कि बिहार के मुख्य न्यायाधीश वर्तमान में कौन है? आंसर हो जाएगा इसका option number A, Sanjay Karol. ये बिहार के वर्तमान में भी मुख्य न्यायाधीश हैं। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना जो है 1916 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवनिर्मित जम्मू कश्मीर के वर्तमान उपराज्यपाल निम्नलिखित में से कौन है? आंसर हो जाएगा इसका option number A, Girish Chandra Murmu. Next है क्वेश्चन कि केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के वर्तमान उपराज्यपाल निम्नलिखित में से कौन है?
आंसर हो जाएगा इसका option number C, Radha Krishna Mathur. केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख, लद्दाख का यहाँ पे पूछा गया है कि लद्दाख के वर्तमान उपराज्यपाल कौन है, तो आंसर हो जाएगा राधा कृष्ण माथुर। लद्दाख की अगर राजधानी की बात की जाए तो लद्दाख की जो राजधानी है वो है लेह और जम्मू कश्मीर का तो श्रीनगर। क्वेश्चन है अगला कि ग्यारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन नवंबर 2019 में कहाँ संपन्न हुआ? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, ये ब्राजील में संपन्न हुआ ग्यारहवां ब्रिक्स सम्मेलन, ब्राजील के ब्राजीलिया में ये संपन्न हुआ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि विश्व का सबसे अमीर व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन है? आंसर हो जाएगा इसका option number C, Joseph Bezos. ये जो है विश्व का सबसे अमीर व्यक्ति है। दूसरे स्थान पे आता है बिल गेट्स का स्थान और तीसरे स्थान पे यह है वारेन बफे। क्वेश्चन है अगला कि अंतरिम बजट 19-20 में मध्य वर्ग के लिए आयकर छूट की सीमा 2.5 लाख से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, 5 लाख कर दिया, 2.5 लाख से बढ़ाकर 5 लाख ये कर दिया गया है। और अंतरिम बजट जो है 2019-20 का ये पीयूष गोयल के द्वारा पेश किया गया था। अगला है क्वेश्चन कि पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह पर फिल्माया गया film the accidental prime minister में मनमोहन सिंह का रोल किस अभिनेता ने किया है? आंसर हो जाएगा इसका option number B, Anupam Kher ने। कि डॉक्टर मनमोहन सिंह का जो रोल निभाया है वो अनुपम खेर ने निभाया है। और सोनिया गांधी का रोल इसमें जर्मन एक्ट्रेस सुजैन बर्नार्ड के द्वारा निभाया गया। प्रियंका गांधी का रोल अहाना कुमरा ने निभाया। राहुल गांधी का रोल अर्जुन माथुर और फिल्म के डायरेक्टर जो है वो है विजय रत्नाकर गुट्टे। तो इसमें से ये सारे के सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं क्योंकि इनमें से हो सकता है कि कोई भी पॉइंट्स आपसे पूछ लिया जाए। अगला क्वेश्चन की पुस्तक वी आर डिस्प्लेस्ड के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? आंसर हो जाएगा इसका option number A, Malala Yousafzai. पुस्तक वी आर डिस्प्लेस्ड के लेखक मलाला यूसुफजई हैं। मलाला यूसुफजई की आत्मकथा जो है I am Malala, आपसे ये भी पूछा पूछा जा सकता है कि I am Malala किसकी आत्मकथा है, तो मलाला यूसुफजई की। इन्हें 2014 में शांति का नोबेल पुरस्कार मिला मात्र 17 साल की उम्र में, जो कि सबसे कम उम्र में नोबेल प्राइज पाने वाली महिला बन गई। और मलाला दिवस भी याद रख लीजिए कि ये बारह जुलाई को मनाया जाता है। 2014 में शांति का जो नोबेल पुरस्कार दिया गया वो भारत के कैलाश सत्यार्थी और ये पाकिस्तान के मलाला यूसुफजई दोनों को संयुक्त रूप से दिया गया।
क्वेश्चन है अगला कि धारा 370 में मौजूद प्रावधानों पर विचार करें। तो आपको फिर से सारे ऑप्शन को अच्छे से पढ़ना है, फिर आपको इसका आंसर देना है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कि यहाँ पे पूछा गया था कि उपयुक्त कथन में कौन सा कथन सत्य है, तो इसमें जो है आंसर सी होगा, केवल एक, तीन और चार, एक, तीन और चार ये तीनों कथन सही है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि कौन सा कथन यहाँ पे गलत था। ये था कि जम्मू कश्मीर की विधानसभा का जो कार्यकाल है वो पाँच वर्ष का होता है, बस यहीं पे गलती थी, ये पाँच वर्ष का नहीं, ये छः वर्ष का जो है होता था। बाकी के तीनों सही है कि जम्मू कश्मीर के नागरिकों के पास दोहरी नागरिकता थी, जम्मू कश्मीर का राष्ट्रध्वज अलग होता था और भारत के उच्चतम न्यायालय के आदेश जो है जम्मू कश्मीर के अंदर माननीय नहीं होते थे। अगला क्वेश्चन कि परिवर्तन योजना का संबंध किससे है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, विद्युत क्षेत्र से। परिवर्तन योजना का संबंध किससे है? तो विद्युत क्षेत्र से। क्वेश्चन है अगला कि भारत में निम्नलिखित में से किस देश के साथ दूध एवं डेयरी उत्पादन के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, चीन। और ये जो प्रतिबंध है यह प्रतिबंध तब तक रहेगा जब तक कि देश के बंदरगाहों पर स्थित प्रयोगशालाओं में जहरीले रसायन का परीक्षण करने हेतु सुविधा उपलब्ध नहीं हो जाती, तब तक ही ये प्रतिबंध लगा रहेगा। उसके बाद ये लाइफ टाइम के लिए नहीं है। अगला क्वेश्चन कि अगस्त 2019 में जी सेवन का पैंतालीसवां शिखर सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, ये जो है फ्रांस में संपन्न हुआ। जी सेवन विश्व की सात सर्वाधिक औद्योगिक एवं विकास महाशक्तियों का संगठन है। इसका जो प्रमुख देश हैं USA, Canada, Germany, UK, France, Italy एवं जापान। तो इन्हें भी आप याद रखें क्योंकि हो सकता है आपको इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि इनमें से को जो है कौन सा जी सेवन का सदस्य नहीं है। और छियालीसवां शिखर सम्मेलन जो है 2022 में ये अमेरिका में प्रस्तावित है। अगला है क्वेश्चन कि प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना किस वर्ष जो है प्रारंभ किया गया? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, 2019 से। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना ये 2019 से प्रारंभ किया गया और यह एक पेंशन योजना है। इसमें वह व्यक्ति लाभ उठा सकेगा जिसकी मासिक आय जो है पंद्रह हजार रुपये से कम है। क्वेश्चन है अगला कि तेरहवें आईसीसी एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का मेजबानी निम्नलिखित में से कौन सा देश करेगा?
आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, ये भारत करेगा। और बारहवीं, ये तेरहवीं का बात किया गया है, यहाँ पे बारहवीं आईसीसी एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 का मेजबानी देश ये इंग्लैंड और वेल्स था। अगला है क्वेश्चन कि 2022 में बर्मिंघम में होने वाले कॉमनवेल्थ गेम में निम्नलिखित में से किस खेल को शामिल किया जाएगा? आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर बी, महिला क्रिकेट को शामिल करने की बात इसमें की गई है। क्वेश्चन है अगला कि अपूर्वी चंदेल का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निशानेबाजी से। अपूर्वी चंदेल का संबंध निशानेबाजी से, और ये जो है निशानेबाजी में पहली भारतीय विश्व चैंपियन है। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2018 कहाँ संपन्न हुआ? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, ये मॉरिशस में संपन्न हुआ। ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2018 ये मॉरिशस में, और मॉरिशस में कहा तो उसकी राजधानी पोर्ट लुइस में ये संपन्न हुआ। नेक्स्ट है क्वेश्चन 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी कि भारत की जनसंख्या घनत्व जो है तीन सौ बेरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। क्वेश्चन है अगला कि वीवीपैट में टी का क्या तात्पर्य है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, टी का तात्पर्य है ट्रायल। वीवीपैट का फुल फॉर्म होता है voter verifiable paper audit trail और ईवीएम का होता है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि वर्ष 2019 में भारत के किस क्रम के राष्ट्रपति को भारत रत्न से सम्मानित किया गया? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, तेरहवें राष्ट्रपति को। ये मिला प्रणब मुखर्जी को, और प्रणब मुखर्जी जो है क्रम के अनुसार ये तेरहवें राष्ट्रपति हैं, और अभी जो वर्तमान में है रामनाथ कोविंद वो चौदहवें राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि नीति आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो आप वीडियो को पॉज करें और सारे ऑप्शन को अच्छे से पढ़ें और फिर इसका आंसर दें। तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, ये गलत है। गलत क्यों है? यहाँ पे दिया गया है कि इसकी स्थापना 1 जुलाई 2017 में की गई थी, जबकि नीति आयोग की जो स्थापना है 1 जनवरी 2015 में की गई थी। 1 जुलाई 2017 को जो है इस समय जीएसटी को लागू किया गया था। ओके, एंड यहाँ पे बी, सी और डी भी देख लेते हैं। नीति आयोग एक गैर संवैधानिक निकाय है, ये भी सही है। नीति आयोग भारत सरकार का थिंक टैंक है, ये भी सही है। और नीति आयोग के अध्यक्ष जो है वो प्रधानमंत्री होते हैं, ये भी सही है।
क्वेश्चन है अगला कि वर्ष 2018-19 में भारत द्वारा सर्वाधिक निर्यात किस देश को किया गया? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी कि सबसे अधिक निर्यात जो है वो अमेरिका को किया गया। क्वेश्चन है अगला कि निम्नलिखित में से कौन भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ लिया? आंसर हो जाएगा इसका option number A Sharad Arvind Bobde, ये सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश हो गए। अगर छियालीसवें की बात करें तो वो है रंजन गोगोई, और अगर आपसे पैंतालीसवां पूछ दिया जाए तो वो है दीपक मिश्रा। क्वेश्चन है अगला कि सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में सबसे अधिक नोटा का प्रयोग बिहार में किया गया, ये बिहार के किस जिले में सर्वाधिक नोटा का प्रयोग किया गया था? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी कि बिहार के गोपालगंज जिले में नोटा का सबसे ज्यादा प्रयोग किया गया था। NOTA means none of the above, means कि एक भी वोट नोटा का जिसने प्रयोग किया उसने जो है किसी भी प्रत्याशी को वोट नहीं दिया। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि हाल ही में किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया? आंसर हो जाएगा इसका option number B Sachin Tendulkar को, और इसे जो है सचिन तेंदुलकर को 2019 में शामिल किया गया है। क्वेश्चन है अगला कि महिला विश्व कप 2019 का आठवां संस्करण में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी गोल्डन बूट अवार्ड किसे दिया गया? आंसर हो जाएगा इसका option number A Megan Rapinoe को। अगला क्वेश्चन कि चंद्रयान प्रथम को निम्नलिखित में से किस रॉकेट के द्वारा लॉन्च किया गया था? आंसर हो जाएगा इसका option number A P S L V C eleven के द्वारा इसे लॉन्च किया गया था। चंद्रयान प्रथम को 22 अक्टूबर 2008 में लॉन्च किया गया था। अगला है क्वेश्चन कि छियासठवें राष्ट्रीय पुरस्कार फिल्म पुरस्कार 2019 में किस भारतीय अभिनेत्री को सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार ये दिया गया? आंसर हो जाएगा इसका option number B Keerthy Suresh को। और अभिनेता की बात करें तो वो दिया गया आयुष्मान खुराना को। नेक्स्ट है question, doctor Kalam Smriti international excellence award 2019 किसे प्रदान किया गया?
आंसर हो जाएगा इसका option number A, Sheikh Hasina को, जो कि बांग्लादेश की ये प्रधानमंत्री हैं। अगला है क्वेश्चन कि हाल ही में आईसीसी ने किस देश के क्रिकेट बोर्ड को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, जिम्बाब्वे को। अगला है question, under 19 Asia cup cricket 2019 किस देश ने जीता? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, भारत ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि चौंतीसवें एशियन शिखर सम्मेलन बीस तेईस, बीस से तेईस जून 2019 का आयोजन कहाँ किया गया? आंसर हो जाएगा इसका option number A, Bangkok, Thailand में। 2019 का जो थीम है वो था स्थिरता के लिए समझदारी को बढ़ावा देना और 33वें एशियन शिखर सम्मेलन 2018 का जो आयोजन हुआ था वो किया गया था सिंगापुर में। क्वेश्चन है अगला कि जून 2019 में किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री वृद्ध जन पेंशन योजना की शुरुआत की गई? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, ये बिहार सरकार के द्वारा ये किया गया। और ये जो है 60 वर्ष और उससे ऊपर के सभी बुजुर्गों को पेंशन देने वाला ये पहला राज्य बन गया है। क्वेश्चन है अगला कि अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस कब मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये 15 अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, एक राष्ट्र एक भाषा का विचार किसके द्वारा सितंबर 2019 में दिया गया? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, ये अमित शाह के द्वारा दिया गया, गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा। अगला क्वेश्चन कि हिंदी के किस फिल्म को बिरानवे एकेडमी अवार्ड, जिसको कि ऑस्कर अवार्ड के नाम से भी जानते हैं, के लिए आधिकारिक रूप से भेजने का निर्णय लिया गया है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, गली बॉय को। अगला है क्वेश्चन कि फीफा के वर्ष 2019 के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर का खिताब किस खिलाड़ी को दिया गया? आंसर हो जाएगा इसका option number A, Lionel Messi, जो कि अर्जेंटीना का है, इन्हीं को ये खिताब दिया गया। भारत की सर्वश्रेष्ठ महिला फुटबॉलर ये है मैगन रैपिनो। भारत के सर्वश्रेष्ठ कोच ये है जुर्गेन क्लॉप, जो कि जर्मनी के हैं। और वर्ष 2018, सॉरी, वर्ष के सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर जो है ये है एलिसन, ब्राजील के।
क्वेश्चन है अगला कि वर्ष 2019 की टाइम पत्रिका द्वारा जारी के सर्वाधिक प्रभावशाली 100 व्यक्तियों में निम्नलिखित में से कौन भारतीय शामिल नहीं है? आंसर हो जाएगा इसका option number A, Narendra Modi के 2019 का जो टाइम पत्रिका द्वारा जो जारी किए गए थे उसमें सर्वाधिक प्रभावशाली के 100 व्यक्तियों में ये नरेंद्र मोदी का नाम नहीं है। बाकी के इन तीनों का मुकेश अंबानी, मेनका गुरुस्वामी और अरुंधति काटजू, इन तीनों का नाम उसमें दिया गया है। क्वेश्चन है अगला कि जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम कब से प्रभावी होगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 31 अक्टूबर 2019 से ये जो है प्रभावी हुआ। क्वेश्चन है अगला कि भारत सरकार ने किस व्यक्ति को उसके जन्म दिवस पर डॉटर ऑफ द नेशन से सम्मानित किया? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लता मंगेशकर को। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि इनमें से कौन सा नृत्य जिसे कि लद्दाख के शाही नृत्य के रूप में जाना जाता है, ये वर्ष 2019 में Guinness book of world record में प्रवेश कर इतिहास रचा? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, सोंडोल नृत्य। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि 16 अक्टूबर 2019 को विश्व खाद्य दिवस किस थीम के साथ मनाया गया? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी कि उसकी जो थीम थी वो our action our future. Next है क्वेश्चन, किस भारतीय मूल के व्यक्ति को वर्ष 2019 में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला? आंसर हो जाएगा इसका option number B, Abhijit Banerjee को यह नोबेल पुरस्कार दिया गया। वर्ष 2019 का अर्थशास्त्र में नोबेल जो है ये माइकल क्रेमर, अभिजीत बनर्जी एवं एस्थर डुफ्लो को दिया गया। क्वेश्चन है अगला कि वर्ष 2019 में कुल कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिया गया? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी कि टोटल जो है 19 खिलाड़ियों को यह अर्जुन पुरस्कार दिया गया। अगला है क्वेश्चन कि वर्तमान में भारत के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है? आंसर हो जाएगा option number C, K K Venugopal. Question है अगला कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है?
आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, ये गलत है। यहाँ पे दिया गया कि गरुड़ युद्ध अभ्यास जो है भारत और रूस के बीच हुआ है, तो ये गलत है। गरुड़ जो है ये भारत और फ्रांस के बीच हुआ है। बाकी के ये तीन सही हैं। समुद्र शक्ति भारत और इंडोनेशिया के बीच, वज्र प्रहार भारत और अमेरिका के बीच, और सिम्बैक्स जो है ये भारत सिंगापुर के बीच। तो आई होप कि आज का ये फिफ्टी क्वेश्चंस का जो सेट रहा होगा इसमें आपका टेस्ट बहुत काफ़ी अच्छा रहा होगा और इसकी जो pdf दे दी जाएगी आपको हमारे वेबसाइट पे, वहां से जाके आप इसे फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आया तो please like, comment and share करना ना भूलें। धन्यवाद।